हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma. आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, आज ये हमारा थ्योरी का सेशन है जिसमें हम Vernier Caliper के बारे में पढ़ रहे हैं। आज की वीडियो में हम Vernier Caliper के प्रकार देखेंगे, टाइप्स देखेंगे, कितने टाइप के Vernier Caliper होते हैं, कहाँ का इनका यूज होता है। ठीक है, इससे पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इससे पहले का वीडियो वो देख सकते हैं जिसमें आपको Vernier Caliper के लीस्ट काउंट के बारे में पता चल जाता है। ठीक है, आज ही हमारा Vernier Caliper का सेकंड वीडियो है, तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। फर्स्ट इसमें दिया हुआ Vernier Caliper कितने प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के हमारे Vernier Caliper होते हैं। तो अलग अलग इसमें कितने प्रकार के दे रखे हैं, छह प्रकार के Vernier Caliper है। Flat edge vernier caliper, knife edge vernier caliper, flat और knife edge vernier caliper, vernier caliper depth gauge, gear tooth vernier caliper, dial caliper, अलग अलग टाइप के कैलिपर दिए हुए हैं। फर्स्ट हमारा Flat Edge Vernier Caliper. इस प्रकार के Vernier Caliper के जा की मापने वाली सतह वो फ्लैट होती है। इसके द्वारा बाहर का माप मापा जाता है, जैसे लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, व्यास इत्यादि। इसके जा की बाहरी सतह सम सतह उत्तल होती है। इसके द्वारा अंदर का माप भी मापा जाता है। इसके द्वारा अंदर का माप कम से कम माप दोनों जा की चौड़ाई के बराबर लिया जाता है, जो 10 मिलीमीटर होता है, जो इसके जा का जा पर क्या होता है, अंकित रहता है। यानी कि जो Flat Edge Vernier Caliper होता है उसके द्वारा अगर अंदरूनी माप मापते हैं तो मिनिमम हम 10 मिलीमीटर की माप ले सकते हैं, उससे कम की माप है वो इसके द्वारा हम नहीं ले सकते हैं। ठीक है, ये माप जो 10 mm रहती है वो दोनों जा पर अंकित रहती है, पाँच पाँच mm। ठीक है डियर फ्रेंड, ये इसका फिगर है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा पाँच पाँच एम एम, पाँच एम एम, पाँच एम एम। इसका मतलब होगा कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी पाँच एम एम है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, पाँच एम एम है। इससे कम की आप माप है वो नहीं ले सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा knife edge vernier caliper. Next कौन सा है, Knife Edge Vernier Caliper. इसमें क्या दिया हुआ है, Knife Edge Vernier Caliper में दिया हुआ है, इस प्रकार के Vernier Caliper के जा की मापने वाली सतह वो चाकू के धार की तरह होती है। इसके द्वारा एक सुराख से दूसरे सुराख के बीच की दूरी मापी जाती है, लेकिन इसकी इसकी मापने वाली सतह वो जल्दी खराब हो जाती है, क्योंकि आगे से क्या रहती है वो नुकीली रहती है, तो वो क्या जैसे जैसे हम यूज करते हैं तो बार बार टच होती रहती है, जिससे क्या है वो मापने वाली सतह वो खराब हो जाती है। Knife Edge Vernier Caliper का चित्र हम देख सकते हैं। इसमें क्या है, ये जो अंदरूनी सतह है ये क्या आगे से तीखी बनी हुई है। ठीक है, आगे से ये टेपर में बनी हुई है, तो ये टेपर क्या है जल्दी खराब हो जाता है बार बार माप लेने से। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा फ्लैट और knife edge vernier caliper. Flat और Knife Edge Vernier Caliper कैसा होता है? इस प्रकार के Vernier Caliper की एक सतह से जहाँ फ्लैट और एज दूसरी तरफ से नाइफ एज होते हैं। एक सतह से क्या होते हैं, जहाँ फ्लैट एज और दूसरी तरफ से नाइफ एज होते हैं। इसके द्वारा बाहर व अंदर का माप है वो आसानी से लिया जा सकता है। अंदरूनी माप के लिए ऊपर बना हुआ है, बाहरी माप के लिए इधर बना हुआ है। तो ये क्या है, फ्लैट एज हो गए, ठीक है। और ये क्या आगे से नुकीले हैं, तीखे भी बने हुए हैं आगे से, तो ये क्या अंदर की माप वो आसानी से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया, फ्लैट और Knife Edge Vernier Caliper हो गया। नेक्स्ट हमारा vernier caliper depth gauge. Vernier caliper depth gauge है, इससे क्या है, हम अंदर की, बाहर की और गहराई तीनों टाइप की मापें वो ले सकते हैं। इसमें क्या दिया हुआ है, इस प्रकार का Vernier Caliper फ्लैट एज और नाइफ एज की तरह ही होता है, लेकिन इसमें बीम के पीछे की तरफ डेप्थ बार लगी होती है जो कैरियर के साथ होती है। इसके बीम के पीछे आयताकार स्लॉट कटी होती है जिसमें डेप्थ बार है वो आगे पीछे चलती है। इस कैलिपर के द्वारा एक बार का माप एक साथ बाहर का माप, अंदर का माप, गहराई मापी जाती है। इसे यूनिवर्सल कैलिपर भी कहते हैं। Vernier Caliper Depth Gauge को हम क्या कहते हैं, यूनिवर्सल Vernier Caliper भी कहते हैं। यूनिवर्सल Vernier Caliper का मतलब यानी कि अंदरूनी, बाहरी और गहराई की तीनों टाइप की मापे वो एक ही Vernier Caliper से हम माप सकते हैं, इसलिए क्या इसको यूनिवर्सल कैलिपर बोला जाता है। ठीक है dear friend, universal vernier caliper और Vernier Caliper Depth Gauge एक ही चीज होती है। ठीक है, चलिए इसमें देख लेते हैं, थोड़ा इसके फिगर वगैरह देख लेते हैं। इसमें इसके पार्ट्स के नाम भी दिए हुए हैं। सबसे पहले ये कौन सा है, फिक्स जा है। ये क्या फिक्स जा रहता है, ये किसके साथ जुड़ा हुआ है, मेन स्केल के साथ में जुड़ा हुआ है। ठीक है, फिक्स जा। ये कौन सा है, आउट फिक्स जा है, ये इनसाइड फिक्स जा है। ठीक है, इंटरनल फिक्स जा और एक्सटर्नल फिक्स जा, ठीक है, लिखा हुआ है। तो ये अंदरूनी माप के लिए, बाहरी माप के लिए। सेकेंड है मूवेबल जा। मूवेबल जा ये किसके साथ जुड़ा हुआ है, ये वर्नियर स्केल के साथ जुड़ा हुआ है और ये भी मूवेबल जा है। ठीक है, उसके बाद में लॉकिंग स्क्रू आ गया। ये लॉकिंग स्क्रू बीम है, इसको क्या फाइन एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं, फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू इसमें लगा हुआ है। ये मेन स्केल यहाँ पर लिखा हुआ है, वर्नियर स्केल आपको बताई दिया। मेन स्केल किस पर होती है, बीम पर होती है। वर्नियर स्केल कहाँ पर होती है, हमारी जो मूवेबल जा जो हमारा रहता है उस पर। और ये डेप्थ मेजरिंग बार है, ये डेप्थ बार है हमारी, डेप्थ रोड भी इसको बोल सकते हैं। ठीक है, ये स्लाइडिंग यूनिट है, ये पूरी यूनिट है जो पीछे की तरफ भी पूरा बना हुआ होता है, इधर भी ये यहाँ तक आ जाता है, यहाँ ये इसके साथ में ही जुड़े रहते हैं। ये भी क्या है, इसके साथ में यहाँ से अटैच है तो ये भी आगे पीछे इसके साथ मूवेबल करता रहता है। ठीक है, मूव करता रहता है।
नेक्स्ट इसमें क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट दिया हुआ है gear tooth vernier caliper. Gear tooth vernier caliper कौन सा होता है? तो यह दो वर्नियर कैलिपर का मिला जुला रूप है। इसमें दो स्केल होते हैं, इससे गियर के दांत का अडेडव और दांत की मोटाई एक साथ मापी जाती है। इसका फिगर हम आगे देख लेंगे, ठीक है, उसकी डिटेल्स भी हमें आगे देखने के लिए मिल जाएगी। नेक्स्ट है हमारा Dial Caliper. अब Dial Caliper कैसा होता है? तो यह कैलिपर दूसरे वर्नियर कैलिपर से भिन्न है। यह रैंक और पिनियन के सिद्धांत पर काम करता है। इसके बीम पर रैंक बनी होती है और उस पर डायल में लगी पिनियन गरारी घूमती है। पिनियन की धुरी पर डायल की सुई फिट होती है जो माप को दर्शाती है। यह कैलिपर 0.05, 0.02 और 0.01 mm तक की शुद्धता में माप देता है। अब ये ये शुद्धता किस पर डिपेंड करेगी? ये पिनियन पर जो गरारी और जो दांते कटे होते हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है। इसके द्वारा भी बाहर की, अंदर की और गहराई की माप वो मापी जाती है। यह एक आधुनिक कैलिपर है, ठीक है। इसमें क्या होती है, हम रीडिंग है वो आसानी से ले सकते हैं क्योंकि इसके ऊपर डायल लगा होता है जिसकी हम क्या जीरो पॉइंट जीरो एक एम एम तक की रीडिंग है वो ले सकते हैं, ठीक है। आगे वर्नियर कैलिपर और माइक्रोमीटर में डिफरेंस दिया हुआ है, थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। एक ही वर्नियर कैलिपर के द्वारा बाहरी, भीतरी और गहराई का माप हम ले सकते हैं, लेकिन बाहरी, भीतरी, गहराई का माप लेने के लिए अलग अलग माइक्रोमीटर की क्या हमें आवश्यकता रहती है। वर्नियर कैलिपर के द्वारा ब्रिटिश और मीट्रिक दोनों माप एक साथ ले सकते हैं। अलग अलग प्रणाली के लिए अलग अलग माइक्रोमीटर की क्या हमें आवश्यकता रहती है, मीट्रिक प्रणाली और ब्रिटिश प्रणाली के लिए। वर्नियर कैलिपर की रेंज है वो बड़ी होती है जो जीरो से 300 मिलीमीटर या जीरो से 12 इंच होती है, लेकिन माइक्रोमीटर की रेंज जीरो से 25 मिलीमीटर या जीरो से एक इंच होती है। वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट होता है जीरो पॉइंट जीरो दो या जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक इंच होता है और माइक्रोमीटर का अल्पतमांक जीरो पॉइंट जीरो एक मिलीमीटर और जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक इंच तक होता है। वर्नियर कैलिपर को पढ़ने में ज़्यादा समय अभ्यास की जरूरत होती है और माइक्रोमीटर को क्या आसानी से पढ़ा जा सकता है। वर्नियर कैलिपर बिल्कुल शुद्ध माप नहीं देता है और माइक्रोमीटर से क्या हमारी शुद्धता में माप आती है, किसकी अपेक्षा, वर्नियर कैलिपर की अपेक्षा, ठीक है। वर्नियर कैलिपर भी शुद्धता में माप देता है लेकिन इतनी शुद्धता में नहीं देता है जितनी हमारा माइक्रोमीटर माप देता है, ठीक है। अब आगे दिया हुआ Dial Caliper का सिद्धांत और अल्पतमांक। जैसे कि Dial Caliper के द्वारा हम क्या तीन टाइप की माप ले सकते, सॉरी तीन टाइप का हम क्या साइज माप माप वो ले सकते हैं, zero point zero एक millimetre, zero point zero दो मिलीमीटर और जीरो पॉइंट जीरो पाँच मिलीमीटर की शुद्धता तक हम माप सकते हैं। तो उसका सिद्धांत क्या होता है, Dial Caliper वो रैंक और पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है। Dial Caliper जो होता है हमारा वो रैंक और पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है। माइक्रोमीटर होता है वो नट और बोल्ट या लीड और पिच के सिद्धांत पर कार्य करता है। और जो साधारण हमारा वर्नियर कैलिपर होता है वो मेन स्केल और वर्नियर स्केल के अंतर के आधार पर कार्य करता है, ठीक है।
अब हम Dial Caliper का अल्पतमांक देख लेते हैं। 0.01 मिलीमीटर, 0.02 और 0.05 मिलीमीटर की एक्यूरेसी में मिलते हैं। Least count up to the accuracy of 0.01 millimetre. इस प्रकार के कैलिपर के रैंक पर 0.5 मिलीमीटर की पिच के हिसाब से दांते कटे होते हैं, अर्थात 1 मिलीमीटर की दूरी में दो दांते कटे होते हैं। इसके साथ चलने वाली गरारी में पांच दांते पूरी दूरी पर कटे होते हैं। इस प्रकार जब गरारी अपना एक चक्कर रैंक पर लगाती है तो वह 2.5 मिलीमीटर की दूरी तय करती है, जिसे गरारी के मध्य में लगी हुई नीडल भी एक चक्कर में पूरा करती है। अर्थात नीडल पूरे एक चक्कर में 2.5 मिलीमीटर दूरी तय करती है। इस प्रकार पूरे चक्कर को डायल पर 250 बराबर भागों में बांटा रहता है। कितने बराबर भागों में? 250 बराबर भागों में। तो क्या लिखा है, 2.5 दूरी तय करेंगे, 250 डायल विभाग, तो एक डायल डिवीजन बराबर 2.5 बटे दो सौ पचास, पच्चीस बटे पच्चीस सौ बराबर एक बटे सौ बराबर जीरो पॉइंट जीरो एक मिलीमीटर हमारा क्या आंसर निकल कर आ जाता है। ठीक है, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है कि हमारे गिरी गियर में कितने दांते कटे हुए हैं, ठीक है, हमारे रैंक पर कितने दांते कटे हुए हैं और हमारे डायल है वो कितने बराबर भागों में डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल अगर हम देखें 0.02 मिलीमीटर की रीडिंग हमारी कब आती है, तो क्या है, इसके रैंक पर भी 0.5 मिलीमीटर के पिच के दांते कटे होते हैं, गरारी पर 10 दांते होते हैं और उसमें कितने थे गरारी पर 5 दांते थे। अर्थात गरारी व नीडल दोनों एक ही दूरी पर फिट है। एक चक्कर में दूरी तय करते हैं 10 दांते रैंक के यानी 5 मिलीमीटर, तो सुई एक चक्कर में चलती है 5 मिलीमीटर बराबर 250 डायल डिवीजन, तो एक डायल डिवीजन बराबर पाँच बटे दो सौ पचास बराबर एक बटे पचास यानी जीरो पॉइंट जीरो दो मिलीमीटर की दूरी तय करता है। ठीक है, एक भाग का मान कितना होगा zero point zero दो millimetre. Gear tooth vernier caliper का प्रयोग लिखो है, इस पर संक्षिप्त टिप्पणी भी लिखी। अब गियर टूथ Vernier Caliper को हम डिटेल से देख लेते हैं, इसका फिगर भी देख लेते हैं, हमें क्लियर समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से यह दांत की मोटाई और अडेंडम को चेक करता है। ठीक है, इसमें क्या दिया है, गियर टूथ Vernier Caliper के गियर गियर के दांत की मोटाई और अडेंडम चेक करने के काम आता है। अब इसमें देखते हैं तो इसमें क्या दोनों तरफ स्केल लगी हुई है, एक इधर है और एक ऊपर से नीचे की तरफ है, एक ये स्केल है और एक ये स्केल है। ठीक है, तो ये क्या करेगी, ये दांत की अडेंडम चेक करेगी, कौन सी, ये वाली स्केल, और दांत की मोटाई ये वाली स्केल चेक करेगी। ठीक है, तो इससे क्या है कि दोनों टाइप से हम चेक कर सकते हैं, दांत की मोटाई और अडेंडम। ठीक है डियर फ्रेंड, तो ये क्या गियर टूथ Vernier Caliper होता है जो एक विशेष यूज के लिए बनाया जाता है। इसमें नीचे इसकी डिटेल्स भी दी हुई है। डिटेल्स में क्या दिया हुआ है, डिटेल में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं।
इस प्रकार का Vernier Caliper दो कैलिपरों का मिला जुला रूप है, जिसमें एक डेप्थ बार भी लगी होती है। इसके ऊपर मीट्रिक व ब्रिटिश दोनों प्रणालियों में माप आता है। यह साधारण कैलिपर की तरह ही पढ़ा जाता है। इसके द्वारा कटर और हब के साइज भी मापे जाते हैं। ज्यादातर इसका प्रयोग मशीन शॉप में किया जाता है। कहाँ पर किया जाता है? मशीन शॉप में इसका ज्यादातर यूज वो किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है यूनिवर्सल Vernier Caliper कौन सा होता है, इसके पार्ट्सों के नाम लिखे। तो यूनिवर्सल Vernier Caliper के बारे में हमने पहले ही पढ़ लिया है, उसके पार्ट्स भी हमने देख लिए हैं। तो कौन सा था? Vernier Caliper Depth Gauge को यूनिवर्सल Vernier Caliper बोलते हैं। ठीक है, तो जिस Vernier Caliper के द्वारा आउटसाइड, इनसाइड व डेप्थ का माप मापा जाता है उसे यूनिवर्सल Vernier Caliper कहते हैं। इसमें कौन से होते हैं? फिक्स जा, मूवेबल जा। ठीक है, इसके सारे फिगर्स में इसके पार्ट्स के नाम दिए हुए हैं, पहले ही हमने इनको देख लिए थे, एक बार फिर से बता देता हूँ। ये होता है फिक्स इनसाइड का जा, ये होता है फिक्स एक्सटर्नल मेजरमेंट का जा। ठीक है, ये मूवेबल जा हो गई, ये दोनों मूवेबल जा हो गई, ये मेन स्केल हो गई, ये वाली वर्नियर स्केल हो गई, लॉक स्क्रू हो गई, स्लाइडिंग यूनिट हो गई, आगे पीछे स्लाइड करने वाला, ये lock screw beam, lock screw हो गया जिससे क्या है इसको बीम के ऊपर लॉक कर सकता है। ये फाइन एडजस्टिंग स्क्रू लगा होता है, ये मेन स्केल इधर दिखा रखा है, ये बीम हो गया, ये हमारी डेप्थ मेजरमेंट ब्लेड हो गई या डेप्थ गेज, डेप्थ रोड भी हम इसे बोलते हैं। ठीक है डियर फ्रेंड, चलिए आगे देख लेते हैं। आगे इसमें क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट इसमें क्या दिया हुआ है, ये इसके पार्ट्स के नाम ही दिए हुए हैं सारे इसमें। उसके बाद में इसका क्या है डिटेल्स दी हुई है। ठीक है, तो इसकी थोड़ी सी डिटेल नीचे लिखी हुई है, वो देख लेते हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे। इसमें क्या दिया हुआ है, Vernier Caliper के सभी पार्ट्स निकल क्रोमियम स्टील या स्टेनलेस स्टील के बनाए जाते हैं। यह इंचों व मिलीमीटर दोनों प्रणालियों में मिलते हैं। कुछ Vernier Caliper में एक ही प्रणाली में निशान अंकित होते हैं, जबकि कुछ में दोनों प्रणालियों में चिन्ह अंकित होते हैं। यानी कि किसका बना होता है vernier caliper? Nickel chrome steel या स्टेनलेस स्टील के बनाए जाते हैं। ठीक है, मीट्रिक और ब्रिटिश दोनों प्रणालियों में मिलते हैं, कुछ में दोनों पद्धतियों में भी चिन्ह अंकित रहते हैं, कुछ में नहीं रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा यूनिवर्सल Vernier Caliper के लाभ और हानियां हैं, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। ठीक है डियर फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा डियर फ्रेंड। और याद रखिएगा, हर शाम छः बजे आपको मिलेगा एक नया क्वेश्चन ओनली हमारे चैनल पर। इसके बाद में हर शाम आठ बजे आपको एक नया वीडियो मिलता है ITI से रिलेटेड ओनली हमारे चैनल पर। तो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप डेली जो क्विज चलता है शाम छः बजे उसमें पार्टिसिपेट कर सकें और आठ बजे जो नया वीडियो अपलोड होता है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ठीक है डियर फ्रेंड, इसके अलावा ITI से रिलेटेड कोई भी रिक्वायरमेंट आती है, जॉब रिक्वायरमेंट आती है या कोई भी चेंजेस वगैरह आते हैं ITI से रिलेटेड, यानी टेक्निकल कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो उसका भी वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाता है। ठीक है, इसके अलावा ड्राइंग के अलावा सॉरी थ्योरी के अलावा ड्राइंग की भी क्लासें हमारे चैनल पर चल रही है। जल्दी मैथ की क्लासें भी चैनल पर देखने के लिए मिल जाएगी। यानी कि आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर सारा कुछ देखने के लिए मिल जाता है, जहां से आप अपने लेवल को अप कर सकते हैं, अपने लेवल को ग्रो कर सकते हैं। ठीक है dear friend, wish you all the best.